बिल्कुल जया प्रचार के अंतिम युद्ध पर एबीपी गंगा की तुपानी कवरेज के बीच मिल रही है एक बड़ी खबार यूपी विधान सभा चुनाप के लिए घोशना पत्र जारी करेगी आज भाजपा लखनाओ में सुभा साढ़े दस बजे भाजपा जारी करने वाली है अपना संकल पत्र केंद्रे मंत्रिया में च्या जारी करेंगे भाजपा का आज घोशना पत्र सीएम योगी आदेतनाद धर्मेंदर प्रधान अनुराग ठाकुर भी इस दौरान महजूत रहेंगे आपको बता दे कि छे परवरी को लता मंगेशकर के निधन की वचह से भाजपा ने घोशना पत्र जारी नहीं किया था किसानों और साथ ही युमाओं को रोजगार समेथ कई बड़े वादे कर सकती है तो आज साड़े दस बजे इसका एलान हो जाएगा लोग कल्यान संकल पत्र ये नाम दिया गया है जिसमें बड़े वादे होंगे भाजपा के यूपी चुनाव के लिए आज घोशना पत्र भाजपा अपना जारी करेगी सुभा साड़े दस बजे का समय है जब ये सभी तिकट मौशूत रहें के एक मंच पर और यहां से एलान किया जाएगा आज ये जारी होगा दो दिन पहले ही घोशना पत्र मतदान से पहले जारी कर रही है भाजपा और यूपी चुनाव के लिए अब पहले चरण के लिए मात्र दो दिन बचे हैं उससे पहले जनता के सामने वो फूरा मसौदा रखा जाएगा बताया जाएगा कि अगर फिर से मौका मिला तो क्या करने वाले हैं वे उत्तर प्रदेश के लोगों के लिए तो यूपी चुनाव के लिए आज घोश्वा पत्र जारी करेगी भाजपा सुबह साड़े दस बजे का समय बताया जा रहा है संकल्प पत्र भारतिय जनता पार्टी जारी करेगी केंद्रिया मंत्री अमित श्रा जारी करेंगी भाजपा का घोश्वा पत्र सीम योगी आदित्यनाथ होंगे, धर्मेंद प्रधान होंगे, अनुराद ठाकूर भी मौजूद होंगे, तमाम बड़े नेता भारतिय जनता पार्टी के मौजूद होंगे, लोग कल्यार संकल्प पत्र इसे नाम दिया गया है और भोश्रा पत्र जारी करने से पहले रिपोर्ट कार्ट भी सरकार का मुख्यमंद्री योगी आदित्यनाथ ने रख दिया था, आज भी वो बताएंगे कि क्या बड़ी उपलब दिया है और इसके बाद अगर 2022 के चुनाव जीतने के बाद मौका मिलता है तो भारतिय जन्ता पार्टी जन्ता के लिए किस तरीके से काम करेगी ये तमाम बाते घोश्रा पत्र में रखी जाएंगे, साड़े दस बजे का समय बताया जा रहा है आज भारतिय जन्ता पार्टी का मैनिफेस्टो जारी होने जा रहा है और संकल्प पत्र में कई बड़े वादे भारतिय जन्ता पार्टी कर सकती है बिजने बेल, किस्तान, रोज़दार को लेकर बड़े वादे हो सकते हैं सबकी निगाहे तिकी हुई हैं साड़े दस बजे का समय जब भारतिय जंता पाटी अपना संकल्प पत्र जारी करेगी बिल्कुल ये संकल्प पत्र तो रखा ही जाए